Hartalika Teej 2024 सनातन धर्म में हरितालिका तीज व्रत का काफ़ी महत्व बताया गया है। इस व्रत में सभी व्रती निर्जला उपवास रख भगवान शिव से प्रार्थना करती हैं। हरितालिका तीज हिंदू धर्म में तीज तिथि का काफ़ी महत्व है और साल भर में बड़े तीज व्रत आते हैं। फिलहाल भाद्रपद मास चल रहा है और शुक्ल पक्ष की तृतीया तिथि को हरितालिका तीज मनाया जाएगा। इस दिन सुहागिन महिलाएं अखंड सौभाग्य प्राप्ति और अपने पति की लंबी उम्र के लिए व्रत रखती हैं। यह व्रत काफ़ी कठिन माना जाता है क्योंकि इसमें फलाहार नहीं किया जाता और यह निर्जला व्रत होता है। इस व्रत में भगवान शिव और माता पार्वती की पूजा के बाद रात्रि जागरण भी किया जाता है। तो चलिए जानते हैं इस बार कब रखा जाएगा हरितालिका तीज का व्रत, क्या है मुहूर्त, पूजा विधि और भोग रेसिपी। माना जाता है कि भोलेनाथ को खीर अति प्रिय है। इस दिन खीर का भोग लगाकर महादेव को प्रसन्न कर सकते हैं। इस साल हरितालिका तीज का व्रत 6 सितंबर को रखा जाएगा। इस तिथि की शुरुआत 5 सितंबर की दोपहर में बारह बजकर बाईस मिनट पर होगी और इसका समापन 6 सितंबर को सुबह तीन बजकर एक मिनट पर होगा। पंडित जी के अनुसार उदया तिथि 6 सितंबर को होने के कारण व्रत भी इसी दिन रखा जाएगा, जबकि पूजा का शुभ मुहूर्त सुबह छः बजकर एक मिनट से लेकर आठ बजकर बत्तीस मिनट तक रहेगा। सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर स्नान आदि से निवृत्त होकर साफ वस्त्र धारण करें। भगवान शिव, माता पार्वती और भगवान गणेश की मिट्टी की प्रतिमा बनाएं और प्रथम पूज्य भगवान गणेश की पूजा करें। इसके बाद भगवान शिव को बेलपत्र और माता पार्वती को श्रृंगार का सामान अर्पित करें। पूजा के अंत में भी पहले गणपति देव और फिर शिव शक्ति की आरती करें।
फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। अगले वीडियो में फिर नई जानकारी लेकर के आऊँगी। तब तक के लिए नमस्कार।